हेलो स्टुडेंट्स वेल्कूम टू तीवारी अकेडमी अब हम देखते हैं क्वेश्चन नमबर 9 यह 3 ग्रॉस 3 मैट्रिक्स का इन्वर्स निकालना है यह इन्वर्स होता है 1 अपॉन डिटर्मेंट A इंटू एड्जोएंट A तो सबसे पहले निकालते हैं डिटर्मेंट यह value क्या है कि row 1 के along expand कर लेते हैं यह आएगा 2 इंटू माइनस 1 माइनस 1 माइनस 1 इंटू 4 माइनस 0 4 प्लस 3 इंटू 8 माइनस 7 यह हो गया माइनस 2 माइनस 4 प्लस 3 इंटू 1 3 माइनस 6 प्लस 3 माइनस 3 जोकि नॉन जिरो है मतलब A इंवर्स एग्जेस्ट करता है तो adjoint A निकाले adjoint A निकालने के लिए सारे cofactors निकालने पड़ेंगे तो सबसे पहले A11 निकाले A11 क्या आएगा माइनस 1 की पावर 2 1 प्लस 1 माइनस 1 की पावर 2 इंटू इसका माइनर देखना है 1 1 का minus 1 minus 0 तो यह हो गया minus 1 तो 1 into minus 1 हो जाएगा minus 1 a 1 2 minus 1 की power 3 into a 1 2 इसका minor 4 minus 0 4 तो minus 1 into 4 minus 4 a 1 3 minus 1 की power 4 into 1 3 का minor 8 minus 7 1 तो plus 1 into 1 यह हो गया 1 a 2 1 a 2 1 निकालने के लिए minus 1 की power 3 into इस element का minor यह हो गया 1 minus 6 minus 5 तो यह हो गया minus 1 into minus 5 plus 5 a 2 2 minus 1 की power 4 इस element का minor 2 plus 21 23 तो plus 1 into 23 23 a 2 3 minus 1 की power 5 इस element का minor 4 plus 7 11 तो minus 1 into 11 minus 11 a 3 1 minus 1 की power 4 इन्टो 3 1 minus 7 element का minor 1 plus 3 यह हो जाएगा plus 1 into plus 3 plus 3 a 3 2 minus 1 की power 5 इन्टो इस element का 3 2 element का minor देखना है तो 0 minus 12 minus 1 into minus 12 यह हो जाएगा plus 12 a 3 3 minus 1 की power 6 इन्टो इस element का minor minus 2 minus 4 minus 6 तो plus 1 into minus 6 यह हो जाएगा minus 6 अब a inverse a inverse होगा 1 upon determinant a into adjoint of a जो की है a 1 1 a 1 2 a 1 3 a 2 1 2 2 2 3 3 1 3 2 और 3 3 यह value है गी 1 upon determinant है minus 3 और इन सारे co-factors की values रख देते हैं minus 1 minus 4 1 5 23 minus 11 और 3 12 minus 6 3 12 minus 6 यह आपका a inverse और इसका answer आ गया